डीएचएल से दोस्तों शिपमेंट आ गए हैं। अफसोस के प्रो नहीं आया, प्रो की शिपमेंट लेट हो गई, वो हमको एक आधे दिन के बाद मिलेगा, लेकिन 12 यहां पर मेरे पास आ चुका है। Xiaomi का ये काफी टाइम के बाद छोटा डिस्प्ले वाला फोन है। अब कितना छोटा है वो तो हम अंदर जाके देख ही लेंगे। और सुनने में आया है कि ये इंडिया में बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है। ग्लोबली प्रो जो है 12 प्रो वो लॉन्च नहीं होने के आसार हैं, लेकिन 12 और 12X, 12X की भी Unboxing आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी। ये दोनों डिवाइसेस इंडिया में, दुबई में ग्लोबली लॉन्च होने वाले हैं। फिलहाल हम करेंगे इन दोनों को अनबॉक्स, जानेंगे इन दोनों की प्राइस, जानेंगे इन दोनों की अवेलेबिलिटी। तो जनता यार लाइक्स तो बनता, लाइक्स काफी कम हो रहे हैं और कमेंट भी नहीं कर रहे हो यार। कमेंट मैं सभी के पढ़ता हूँ, एक आधा कमेंट कर दिया करो यार। तो जनता लाइक बनता, लाल को काला बनता।
बॉक्स दोस्तों यहाँ पर वाइट कलर का है, मक्खी मच्छर 12 को मेंशन किया गया है, ठीक है। पहले चाइनीज़ वर्जन में मक्खी मच्छर होते थे, लेकिन अब इंग्लिश में लिखना स्टार्ट कर दिया है चाइनीज़ वर्जन में भी, तो मक्खी मच्छर तो नहीं है, Xiaomi 12 लिखा गया है। बैक साइड में आज ड्रैगन जी आग का गोला भी नहीं निकाल रहे हैं, यहाँ पर समझ में नहीं आया कैसे। वेरिएंट जो हमारे पास है दोस्तों वो दो वेरिएंट्स हैं। यहाँ पर eight G B, two fifty six G B जो लेदर वाला था, मेरे को वो लेदर वाला चाहिए था, तो लेदर वाला हमें टू फिफ्टी सिक्स जी बी मिला है। और यहाँ पर एक नॉर्मल सा ब्लू कलर वाला है, ये कलर भी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर बॉक्स ओपन करते हैं, क्या बोलेंगे हम, ten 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 ten. क्या बात है भाई, क्या बात है, दिलों का शूटर है ये Xiaomi के Mi 12 का स्कूटर। रैपर को रिमूव करते हैं सबसे पहले। जिया बेकरार है, छाई खुमार है, आजा मेरी बालमा तेरा इंतजार है। वर्डिंग अपनी पूरी करेंगे। शाइनिंग शाइनिंग ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, इतना कॉम्पैक्ट ये हाथों में आ रहा है। यहाँ पर इस चीज़ को Xiaomi ने टैग लाइन किया था और वो चीज़ है कि आप अपने अंगूठे को अपनी उंगली से मैच कर सकते हैं, तो ये चीज़ यहाँ पर हो रही है। स्टार्ट करते हैं हम। हल्का सा वाइब्रेट आया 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 आया, अभी आया। और ये आया मी का लोगो। एक मिनट के लिए रखते हैं इसको साइड को। अब बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं। इस लेट के अंदर दोस्तों सिम पिन आती है, उसके बाद यहाँ पर पेपर वर्क है, उसके बाद यहाँ पर ये क्या चीज़ है, यहाँ पर तो सब मक्खी मच्छर लिखा हुआ है, तो पता नहीं।
किस चीज़ का स्टिकर है ये, प्रोटेक्टर तो नहीं है डेफिनेटली, खैर हटा देते हैं। केस दोस्तों यहाँ पर मिलता है सिलिकॉन का और ये नॉर्मल सी क्वालिटी है, कुछ ज़्यादा हाई क्वालिटी नहीं है, निराशा के साथ। अब दोस्तों चार्जर है यहाँ पर 67 वॉट का और टाइप सी की केबल मिलती है। सब चीज़ें साइड में कर देते हैं। अब दोस्तों कलर कंपैरिजन कर लेते हैं। यहाँ पर ये ब्लू कलर में है और ये है यहाँ पर ग्लास बॉडी के साथ में, और वहीं पर ग्रीन कलर जो है दोस्तों वो ग्लास बॉडी नहीं, यहाँ पर लेदर के साथ में है। आपको यहाँ पर कौन सा कलर पसंद आ रहा है मुझे बताना। मैं पर्सनल दोस्तों कहूँगा कि जो ग्लास वाला ब्लू है ये मेरे को ज़्यादा पसंद आ रहा है।
अब दोस्तों यहाँ पर आ गए हम
इसकी वेलकम स्क्रीन में कमाल की स्क्रीन है दोस्तों, और हाथ में जो इतना कॉम्पैक्ट ये रूल मेरे ख्याल में आने वाला है। अभी हमको डिवाइस काफ़ी छोटे साइज़ के मिलेंगे और मैं आपको कहूँगा दोस्तों छोटे साइज़ के डिवाइस अब, क्योंकि हम इतने बड़े बड़े डिवाइस यूज़ कर करके ना छोटे डिवाइस भी अब हमको काफ़ी अच्छे लगने लग जाएंगे जैसे पहले लगते थे। फिलहाल मैं आपको इनकी होम स्क्रीन में ले चलता हूँ। अब दोस्तों फिजिकल ओवरव्यू की बात करें यहाँ पर तो जो लेदर वाला है ग्रीन वाला, तो लेदर वाली फील काफ़ी अच्छी यहाँ पर देता है। कैमरे है यहाँ पर, dual tone flash light, volume up and down और पावर रॉकर। उसके बाद दोस्तों सिम ट्रे है, टाइप सी की कनेक्टिविटी, स्पीकर ग्रिल, और इस साइड में बिल्कुल कुछ भी नहीं है। एंटीना के दो लाइंस हैं और ऊपर की साइड में हमको दोस्तों यहाँ पर हरमन कार्डोन का लोगो दिया जाता है, स्पीकर भी दिया जाता है, ऊपर से आईआर ब्लास्टर भी दिया जाता है और एक नॉइस कैंसिलेशन का माइक भी दिया जाता है।
आ गए दोस्तों हम इसकी होम
स्क्रीन में क्या तो बात है, क्या तो स्क्रीन है। और दोस्तों इसकी स्क्रीन साइज छोटी होने की वजह से थोड़ा सा अलग आपको फर्स्ट रिएक्शन, जैसे आप इसको हाथ में लेंगे तो आपको डेफिनेटली ये काफ़ी अलग लगने वाला है, क्योंकि हम आजकल काफ़ी सालों से, एक दो सालों से हम सात इंच वाले फ़ोन, साढ़े छः इंच से भी ज़्यादा इंच वाले फ़ोन यूज़ कर रहे थे। तो यहाँ पर इसका साइज़ आपको काफ़ी अलग और स्मूथनेस ये आपको काफ़ी ज़्यादा देने वाला है। अब हम इसकी कुछ कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं।
स्क्रीन साइज दोस्तों 6.28
इंच का मिलता है और दोस्तों यहाँ पर बैटरी साढ़े पाँच हज़ार एम एच की नहीं, साढ़े चार हज़ार एम एच की, और काफ़ी लाइट वेट भी हमको ये लगता है। स्नैपड्रैगन का एट जिन वन का प्रोसेसर है, ओलेड ये डिस्प्ले जो है दोस्तों ये है OLED display 120 hertz refresh rate के साथ में। UFS दोस्तों 3.1 मेगापिक्सल्स की बात करें, 50 मेगापिक्सल, 13 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल, दो वाली कहानी नहीं है, शुक्र है। सेल्फी जो आज पूजा ने ले ली दोस्तों वो है यहाँ पर 32 मेगापिक्सल की।
बैड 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 दोस्तों, इस प्रोसेसर को सीरियसली कुछ हीटिंग का इशू है। स्नैपड्रैगन का जो एट वन जिन का प्रोसेसर है, एक तो हीट हो रहा था ये पचास जब ये एन टू के स्कोर के टाइम साइड, क्योंकि पीछे लेदर है ना तो इस वजह से पीछे की हीट थोड़ा सा कम लग रहा था, लेकिन साइड में दोस्तों ये काफ़ी हीट पकड़ रहा था और स्कोर भी इसने आठ लाख का ही दिया है। एक मिलियन यहाँ पर दावा किया था इस प्रोसेसर ने, लेकिन एट एक मिलियन तो हमारे पास नहीं है, आठ लाख का ही स्कोर हमको एन टू टू में मिला है। अब कुछ और टेस्ट की बात करते हैं। तो पबजी आपको ये कुछ छः इंच वाले फ़ोन के साथ कुछ ऐसी नज़र आएगी। कॉम्पैक्ट यहाँ पर काफ़ी है, स्मूथ है। कुछ गेम प्ले अब हम करते हैं।
Team match, let's go. Nice shot. No mercy. Nice shot.
For the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
No.
जी हाँ दोस्तों, गेमिंग काफ़ी स्मूथ होती है यहाँ पर, क्योंकि छोटी स्क्रीन की वजह से आप जल्दी जल्दी से हैंड को मूव कर सकते हैं। दोस्तों अब कुछ साउंड क्वालिटी देख लेते हैं यूट्यूब पे कुछ वीडियोस चला के यहाँ पर 4K वाली। वाह, नो डाउट। दोस्तों मैं समझता हूँ कि अब ऐसे छोटे स्मार्टफोन का दौर फिर से आना चाहिए, क्योंकि बड़े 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 छोटे भी आप काफ़ी अगर आप टाइम के बाद यूज़ कर रहे हैं तो छोटे भी काफ़ी सही लगते हैं। आप साउंड क्वालिटी भी देख लेते हैं। हरमन कार्डोन दोस्तों मानना पड़ेगा, हरमन कार्डोन का साउंड तो काफ़ी ज़्यादा है, लाउड है। दो स्पीकर है, वाह अच्छी बात है, ड्यूल स्पीकर है, एक साइड में और एक ऊपर की साइड में। और स्पीकर हरमन कार्डोन की तो क्या तो बात है, कुछ कहने की जरूरत तो है ही नहीं। तो, तो मैं कई सारे सैंपल्स ले आया हूँ। कैमरा मुझे ठीक लगा है, मैं कहूँगा जैसे नॉर्मल Xiaomi दे रहा है, इसमें कुछ ज़्यादा भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं है। लो लाइटिंग में है यहाँ पर, ठीक है। और दोस्तों ये यहाँ पर 50 मेगापिक्सल वाली पिक्चर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। 50 मेगापिक्सल वाली पिक्चर मेरे को काफ़ी ठीक लगी है, पिक्चर्स मुझे काफ़ी ठीक लगी है दोस्तों। ये वाली पिक्चर यहाँ पर 50 मेगापिक्सल से ली गई है रेयर की साइड में। डिटेलिंग है, डिटेलिंग अच्छी है। एंड
जी हाँ दोस्तों, कैमरे की तारीफ करनी पड़ेगी। ग्रीन कलर, कलर देखिए आप यहाँ पर जबरदस्त मेरे को इसका कलर यहाँ पर लग रहा है। बाकी देखते हैं।
अब दोस्तों ये है पोर्ट्रेट यहाँ पर सेल्फी मोड में, ये है पोर्ट्रेट दोस्तों यहाँ पर रेयर की साइड में। एंड बस दोस्तों यही था कैमरा। आप कुछ और फीचर्स की बात करते हैं।
आप दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करते हैं, ये मैंने रखा, ठीक है। एक बार फिर से सैमसंग का जो एफ ई था एस ट्वेंटी वन, उससे तो काफी बेहतर है। फिंगरप्रिंट का मैं सैमसंग का तो फैन नहीं हूं, काफी अच्छा है। यहाँ पर फेस अनलॉक एक बार फिर से, जी हाँ दोस्तों आप देखिए बिल्कुल काफी तेज है इसका फेस अनलॉक।
सिम ट्रे दोस्तों यहाँ पर dual SIM only memory card की जगह नहीं दी जाती है।
आपका दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंडियन प्राइस और दिरहम प्राइस आपके स्क्रीन में यहाँ पर दोनों वर्जन की आ जाएगी। जनता लाइक बनता।